कोरोना जैसी खतरनाक महामारी के बाद अब चीन में एक और रहस्यमयी बीमारी बच्चों को अपनी चपेट में ले रही है। चीन में nimoniya के शिकार बच्चों से अस्पताल भरे पड़े हैं। संक्रमितों की संख्या हजारों में पहुंच गई है। बच्चों में इस रहस्यमयी बीमारी nimoniya ke lakshan जैसे फेफड़ों में सूजन, सांस लेने में दिक्कत के साथ ही खांसी और तेज बुखार दिखाई दे रहे हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी इसे लेकर चिंता जाहिर की है। WHO की ओर से जारी गाइडलाइन में लोगों से अलर्ट रहने और सावधानी बरतने की अपील की गई है। नवंबर माह की शुरुआत के साथ ही चीन में अचानक रहस्यमयी nimoniya ने पांव पसारने शुरू कर दिए थे। तेरह नवंबर को चीनी अधिकारियों को इसे लेकर स्पष्टीकरण देना पड़ा था। हालांकि उन्होंने इसे सिर्फ सांस लेने में समस्या होने संबंधी बीमारी बताई थी। WHO ने बताया कि 21 नवंबर को अचानक मामलों में तेजी आई और खास तौर से उत्तरी चीन इससे प्रभावित हुआ, तो चीन ने माना कि ये nimoniya ही है जो लोगों को शिकार बना रहा है। nimoniya फेफड़ों में बैक्टीरिया, वायरस या कवक के कारण होने वाला एक संक्रमण है। nimoniya के कारण फेफड़ों के उत्तकों में सूजन हो जाती है और फेफड़ों में तरल पदार्थ या मवाद पैदा हो सकता है। इस संक्रमण का सामना बच्चों और बूढ़े लोगों को ज्यादा करना पड़ता है और इससे जान जाने का खतरा भी बना रहता है। nimoniya ke lakshan हल्के से गंभीर हो सकते हैं। 2022 में आई WHO की एक रिपोर्ट के मुताबिक एशियाई और अफ्रीकी देशों में इस संक्रमण के कारण मरने वालों की संख्या काफी ज्यादा है। चीन में फैलने वाले nimoniya ke lakshan हैं बच्चों को फेफड़ों में दर्द, तेज बुखार आना, सांस लेने में परेशानी और फेफड़ों में सूजन। यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री का कहना है कि भारत में इस वायरस के फैलने का खतरा काफी कम है। इसके बावजूद मंत्रालय इस स्थिति पर करीब से नजर बनाए हुए है। मंत्रालय के एक बयान के मुताबिक चीन से रिपोर्ट किए गए एवियन इन्फ्लुएंजा मामले के साथ साथ सांस संबंधी बीमारी के समूहों से भारत को कम जोखिम है। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि भारत चीन में फैले इस खतरनाक वायरस से उत्पन्न होने वाली किसी भी आपात स्थिति के लिए तैयार है। nimoniya वायरस को लेकर WHO ने कुछ गाइडलाइन जारी की हैं। इस गाइडलाइंस में लोगों को सावधान रहने की सलाह दी गई है। साथ ही लोगों से यह भी कहा गया है कि वह साफ सफाई का खास ध्यान रखें और शरीर में कोई भी लक्षण दिखने पर तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें।